दोस्तों, इस वक्त भारत के अंदर तरक्की की बातें हो रही हैं, दुनिया भारत के दरवाजे पे आके खड़ी हो गई है।
कि नवाज शरीफ साहब ने उहदे पे आते साथ ही भारत को नरेंद्र मोदी को पाकिस्तान आने की दावत दे दी।
किसी मुल्क की टोटल जो अकल है वो तो पार्लियामेंट के अंदर बैठी हुई है।
मोदी साहब अपनी तीसरी इनिंग्स में मास्टर स्ट्रोक पे मास्टर स्ट्रोक खेल रहे हैं तो गलत नहीं होगा।
क्योंकि वो जो है हिंदुत्व का जो है ना बहुत बड़ा पैरोकार है, उसे मुसलमानों से बड़ी नफरत है।
लेकिन पाकिस्तान के अंदर एक डिस्कशन 2002 में शुरू हुई और 2024 आ गया।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि पाकिस्तान की मीडिया के अंदर चर्चा की जा रही है भारत की फॉरेन पॉलिसी को लेकर और भारत के अंदर जिस प्रकार से इन्वेस्टमेंट आ रहा है और अभी हाल ही में मोदी जी जी सेवन समिट में गए और वहाँ पर वो किस प्रकार से जो है ना भारत का पक्ष उन्होंने रखा है दुनिया भर के आगे, उसको लेकर बातचीत की जा रही है। तो वीडियो काफ़ी मज़ेदार होगी, पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, इस वक्त भारत के अंदर तरक्की की बातें हो रही हैं, दुनिया भारत के दरवाजे पे आके खड़ी हो गई है और आके ताउन चाहती है और कह रही है कि हम आपकी तरक्की में आपका साथ देना चाहते हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर एक डिस्कशन 2002 में शुरू हुई और 2024 आ गया और हम वहीं पे वहीं खड़े हुए हैं। ये नहीं है कि पाकिस्तान में बेहतरी नहीं आई, बड़ी बेहतरी आई है। जो दहशतगर्दी के हालात 2014 में, 13 में, 12 में इस वक्त थे, उससे हम बहुत बेहतर हैं। लेकिन क्वेश्चन ये है कि आज जो सबसे बड़ा पाकिस्तान का इन्वेस्टर है पाकिस्तान के अंदर, वो चीनी है और चीनी भी दहशतगर्दों से परेशान है। India के अंदर हर रोज़ इन्वेस्टर आ रहा है, इंडियन इन्वेस्टर अफ्रीका जा रहे हैं पैसे लगाने। India के अंदर पैसा, कारोबार, रोज़गार, ये चीज़ें डिस्कस हो रही हैं और हम कह रहे हैं टीटीपी से बात करनी है कि टीटीपी को ख़त्म करना है, चलो हमसे नहीं हो पा रहा क्योंकि बड़ा कॉस्ट आएगा तो क्या करें, चलो ठीक है वो ऐसे करते हैं उधर चले जाते हैं, क्या नाम है उसका, अ, अरब दुनिया में चले जाते हैं, उनको जा कहते हैं भाईजान ਸਾਡਾ ਸਾਹ ਕਢਾਓ, इनको चुप कराओ, इनको बंद करो, देखें ये क्या कर रहे हैं। अभी हम सऊदी को कहेंगे यार आपका पैसा इन्वेस्टमेंट आने लगी है। ये ब-, ये तो डिस्कशन ही ख़त्म हो जानी चाहिए यार, हमारे लिए तो ये डिस्कशन ही बंद होनी चाहिए। हमें तो वंस फॉर ऑल ये मसला, आप देखें ना, हमने वो जो फेंस की थी उस फेंस का कोई पता नहीं है वो फेंस का क्या बना है, मुझे तो कुछ पता नहीं है। पार्लियामेंट में कभी इस बारे सवाल नहीं किया गया कि वो जो आपने फेंस बनाई थी उसका स्टेटस क्या है, कितनी जगह से टूटी है, दहशतगर्द कहाँ से आ गए हैं। हम ये तो वीडियोस देखते हैं कि दहशतगर्द वहाँ से घुस रहे हैं पाकिस्तान के अंदर।
लेकिन हम ये नहीं देख रहे भैया कि वो दहशतगर्द जो है वो कितनी जगहों से फेंस को तोड़ रहे हैं, कितना नुकसान हुआ है, क्या वो जो हमने चौकियां बनाई हैं वो चौकियां क्या कर रही हैं।
इस वक्त अगर हम ये कहें कि मोदी साहब अपनी तीसरी इनिंग्स में मास्टर स्ट्रोक पे मास्टर स्ट्रोक खेल रहे हैं तो गलत नहीं होगा। अभी तो ये बिगनिंग है नरेंद्र मोदी साहब की थर्ड टर्म की, लेकिन उनकी इस थर्ड टर्म की बिगनिंग एक ऐसे विजिट से हुई है, एक ऐसे फॉरेन ट्रिप से हुई है जहां पर इतना बहुत कुछ हुआ है कि जब हम आपके सामने रखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये होने क्या जा रहा है और फ्यूचर जियोपॉलिटिक्स का कैसे बदल रहा है। क्योंकि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी साहब ने जियोपॉलिटिकल मास्टर स्ट्रोक्स खेल डाले हैं अपनी इनिंग्स के स्टार्ट होते ही, थर्ड टर्म थर्ड इनिंग्स के स्टार्ट होते ही उन्होंने कुछ ऐसे बड़े स्टेप्स लिए गए हैं दुनिया में जिनका ताना बाना कहीं ना कहीं जाकर भारत भारत से जुड़ता है। तो आइए ज़रा आज इस पर बात किए लेते हैं। सबसे पहले तो चलिए हम बात कर लेते हैं, क्योंकि एक दिन के ब्रेक के बाद हम आपके सामने हाजिर हो रहे हैं और हमने मेलनी मोदी मेलोडी की बात भी नहीं की, तो चलें उसकी बात भी किए लेते हैं। एक तो ये कि मोदी साहब मास्टर स्ट्रोक खेल रहे हैं लेकिन बड़े ही ग्रेस के साथ खेल रहे हैं। वो इस थर्ड इनिंग्स के स्टार्ट होते ही बड़े ही ग्रेसफुल तरीके से बिहेव करते हुए हर जगह पे नजर आ रहे हैं। अच्छा, इसका हमने एक अमली मुजाहिरा देखा है जी सेवन समिट में। उसमें हमें भारतीय वज़ीर आज़म जिस एटीट्यूड और जिस बिहेवियर और जिस स्टाइल के साथ नजर आए हैं वो बड़ा ही ग्रेसफुल है और बहुत यानी एक उनमें एक्साइटमेंट नहीं बल्कि आप ये कह सकते हैं कि बड़ी सीरियसनेस, बड़ी संजीदगी, बहुत डिसेंसी नजर आई। ख़ास तौर पर हमने देखा कि जब वो जॉर्जिया मेलोनी से उनकी मुलाकात हुई तो वो कैसे लगे बंदे अपने हाथ उन्होंने बांधे हुए हैं और उस तरीके से वो उनके साथ मिल रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी। और फिर आखिर में उन्होंने जी सेवन समिट का एंड जॉर्जिया मेलोनी ने कैसे किया, मोदी मेलोनी सेल्फी के साथ, क्योंकि वो आपको पता है पहले उनकी बहुत मशहूर है सेल्फी, मोदी मेलोनी सेल्फी, तो उसी सेल्फी के साथ ही उन्होंने अपना ये जो था इसका आप कह सकते हैं कि एंड किया इस समिट का। अच्छा, अब आप ये देखिए कि इस समिट में आ, बहुत से हमने देखा कि स्टेप्स लिए गए, उस पर हम बात भी करते रहे। हमने उसमें एआई के ऊपर जो स्टेप्स लिए गए हैं, फिर जो पैक्ट हुआ है ज़ेलेंस्की और यूएस के बीच, उस पर हमने बात कर ली, कई और दीगर एलिमेंट पे बात कर ली, लेकिन उसी के दौरान और भी कुछ इनिशिएटिव्स लिए गए हैं।
और वो इनिशिएटिव्स एक तो ये है कि कई एक कॉरिडोर्स इस वक्त बात की जा रही है जो कि बनने जा रहे हैं। अब जब हम कॉरिडोर की बात करते हैं तो उसमें इंडिया और यूरोप कॉरिडोर जो है उसकी भी बात की गई है जी सेवन की समिट की मीटिंग्स में। उसको फ्लरिश करने की, उसको आगे बढ़ाने की, उसको स्पीडीली उसके ऊपर काम करने की, तेज़ रफ्तारी से इंडिया यूरोप कॉरिडोर को आगे बढ़ाने की बात भी उस समिट की मीटिंग्स में की गई है। और वो क्यों की गई है? वो खुद भी करते हैं और कर सकते हैं, लेकिन उसमें भारत वहाँ पर मौजूद था, भारत का वज़ीर आज़म वहाँ पर मौजूद था, तो ये कैसे हो सकता है कि इंडिया और यूरोपियन कॉरिडोर की बात ना हो। तो आप ये देखिए कि ये एक बड़ा स्टेप, ये भी एक जियोपॉलिटिकल मास्टर स्ट्रोक है। उस जगह पर जाकर जो है नरेंद्र मोदी साहब का ये इस इसके ऊपर बात करना। और आप ये भी बात याद रखिए, जब हम ये कह रहे हैं जियोपॉलिटिकल मास्टर स्ट्रोक, तो वो उसी वक्त मुमकिन है कि जब आपके कुछ अलाइज हों, आपकी जो स्ट्रेटजी है, आपकी जो पॉलिसी है किसी कंट्री की या उसके लीडर की, उसको पसंद करने वाले, उस लीडर को पसंद करने वाले बड़े-बड़े और लीडर्स मौजूद हों। तो आपको, आप जानते हैं कि Giorgia Meloni, prime minister of Italy, वो कितनी बड़ी फ़ैन है भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की।
तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने दो प्रकार की अलग-अलग वीडियो क्लिप देखी है, जहां पर वीडियो की शुरुआत में आपने पाकिस्तान के पत्रकार कमर चीमा को सुना है। वो यहाँ पर भारत के अंदर जो इन्वेस्टमेंट हो रही है, किस प्रकार से दुनिया एक तरीके से लाइन लगा के खड़ी है भारत के अंदर इन्वेस्ट करने को लेकर, क्योंकि दुनिया को पता है कि भारत की जो जीडीपी ग्रोथ है वो कितनी ज़्यादा है और किस प्रकार से जो है ना भारत के अंदर जो पॉलिसी बनाती है गवर्नमेंट वो बिजनेस फ्रेंडली होती है और भारत की जो मार्केट है, ये तो ये सारी जो पॉजिटिव बातें हैं वो दुनिया को पता है। और उनको ये भी पता है कि अगर वो भारत के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहाँ पर उनको किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होगा, बल्कि भविष्य में उनको अच्छे रिटर्न भारत की मार्केट से देखने को मिलेंगे। तो भारत के अंदर तो लगातार इन्वेस्टमेंट आ रही है। साथ में वो यहाँ पर जो है ना कंपैरिजन भी कर रहे हैं पाकिस्तान को कि किस प्रकार से पाकिस्तान के अंदर सिर्फ चाइना इन्वेस्टमेंट करता है, वो भी सेफ नहीं है। आए दिन देखते हैं कि चाइना के जो लोग हैं जो पाकिस्तान के अंदर काम करते हैं उनके ऊपर किस प्रकार से जो है ना टीटीपी और दूसरे जो आतंकवादी ग्रुप हैं वो किस प्रकार से वहाँ पर हमले करते हैं उनको, जिनको पाकिस्तान ने खुद खड़ा किया है और आज वो पाकिस्तान के लिए ही एक तरीके से नासुर बन चुके हैं और उनके कंट्रोल से जो है ना वो पूरी तरीके से बाहर हैं। दूसरी तरफ आपने जो पाकिस्तान की पत्रकार है आलिया शाह, उनको भी सुना है, वो वहाँ पर मोदी जी की तारीफ़ करते हुए दिखाई दे रही है। जी सेवन समिट के अंदर मोदी जी गए, वहाँ पर किस प्रकार से उन्होंने जो है ना भारत को लेकर बात की है, भारत का पक्ष जो है ना वो मजबूत किया है, उसको लेकर बात हो रही। तो आपने पूरी वीडियो देखी है, अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।